नमस्कार दोस्तों में हुसादिन कुमार और आप दिख रहे हैं यूट्यूब चैनल समझाया कैचलिए आज मैं आपको आउट आप दा इंडिया जनकी अमारी कंट्री के बाहर जौब बताने बाला हूँ निश्यत रही आपको बाहर डिरेक्ट अप्लाई नहीं करना है सबसे पहले आप इंडिया की कंपणी में अप्लाई करेंगे वहीं कंपणी आपको बाहर लेकर जा रही है और को नहीं अलिजिबल है क्वालिफिकेशन एक्स्पीरियंस सारा कुछ बताऊंगा आप बने रहेग करना है तो आपको सारी डिटेल मिल जाएगी ऑफिशल वेबसाइट मिलेगी ऑफिशल नोटिकेशन मिलेगी आप खुद भी पूरी वेरिफिकेशन करके ही इस जॉब के लिए तभी अप्लाई कीचेगा तो यह कंपनी है टेली कंपनी के प्रोजक्ट को कंप्लीट करने के लिए इंडिया में रिक्यूर्मेंट कर रही है जाने कि इंडिया की कंपनी इंडिया से ही जो वर्कर है या फिर इंप्लाई है वो रिक्यूर कर रही है तो यह वहाँ पे आपको जो है जौब देगी तीन सालों का कॉंट्रेक्ट होगा दोस्तों यह टोटल पोस्टें 110 है को ज़न को ज़रूरत है पोस्ट जो होगी आपको मता दो कौन-कौन सी पोस्ट है मैसन के लिए 9 सोटें है कारपेंटर के लिए 2 और अनड्राइबर जो labor होती है unskilled जिसे आपकी टू पोस्टे हैं उसके लिए और driver के लिए 17 पोस्टे हैं application mode offline है कुवेट में ये job मिलेगी mason and carpenter के लिए apply करना है तो 8 वी pass और labor and skilled के लिए सिर्फ primary school दोस्तो और driver के लिए सिर्फ 10 वी pass experience की बात करें तो अगर आप mason की vacancy के लिए apply करते हैं तो आपको 5 सालों का experience होना चाहिए masonry, civil work including from work shuttering या फिर bartendering etc. तो preference ये civil जिसने भी telecom civil में पहले work किया हुआ है उसी को देंगे और आपको याद रखिएगा safety on site safety procedure का पता होना चाहिए carpenter की post के लिए apply करते हैं तो सिर्फ 5 सालों का carpenter का experience आपके पास होना चाहिए preference फिर civil work वाले को दी जाएगी telecom civil work वाले को और on site safety की आपको जो knowledge है वो होनी चाहिए सिर्फ और कुछ नहीं चाहिए अगर आप labor unskilled के लिए apply करते हैं तो इसमें भी 5 सालों का experience है civil work like excavation यह कुछ trenches है lying है ducts है sub ducts का हो जाए या फिर cable का हो जाए rodding का हो जाए या फिर manual testing का हो जाए using of jack जो hammer हो थोड़े वगरा होते हैं वो चलाने आने चाहिए आपको concrete तोड़ना आना चाहिए और aspect तुछ है यह तो आप देख लीजेगा preference इसमें भी telecom जो civil work है उसको भी दी जाएगी अगर हम driver की वेकैंसी की बात करें तो इसमें दो सालों का experience होना है चाहिए लेकिन यह kuwait का है कि आपके पास kuwait के rule regulation होने चाहिए वहां का तो देख लीजेगा अगर आप kuwait में पहले काम कर चुके हैं तो तब ही driver की पोस्ट के लिए प्लाइख कीजेगा salary की बात करें तो कारपेंटर और मैसन की पोस्ट के लिए आपकी salary होगी 110 KD और 80 KD और 130 KD होगी आपकी food allowance के साथ जयाद रखिए गास में including of food allowance है driver की पोस्ट के लिए भी बाकी सभी के लिए भी दोस्तों इसकी last date 15 October 2017 है तो यह इनकी official website है जिसका link मैंने आपको यहाँ पर provide करवाया है फिर से बता दू यह जो link है आपको video के description और comment में मिल जाएगा यहाँ पर click करके आप official website को भी देख सकते हैं जो apply करना चाता है को download करेगा और जो इसकी official notification पाना चाता है वो यहाँ से यह download करेगा और बाकी जो other government job चाते हैं तो यह नीचे कुछ link है इन jobs के इसे देख लीजेगा इनकी भी last date पड़ी हुई है बाकी दोस्तों यह video आपको कैसी लेगी comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर आपन का बटन है यह subscribe के लिए ही होता है बिल्कुल free है इसका कोई पैसा नहीं लगता